बिसम लाइर रहमान रहीम दबलेंक पेज ओफिशल में आपको खुशामदीत कहते हैं अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा साथियों एक समय था जब मनिपूर को सरकारों ने अपने हाल पर छोड़ दिया था जो दिल्ली में थे वो सोचते थे कि कौन इतनी तकलिफ उठाएं और कौन इतनी दूर जाएं जब अपनों से ऐसी बेरुखी रहेगी तो दूरिया बढ़ेगी मित्रो मनिपूर के अंदर इस वक्त गुजरात 2002 रिपीट हो रहा है हाला कि इसकी शिदत थोड़ी उससे कम है याँ याँ पर जो जानी नुक्सान हुआ है वो उससे बहुत कम है 2002 में तो बहुत बड़ा जानी नुक्सान हुआ था लेकिन तरीका वारदात कुछ वैसा ही है वो यूँ के वहाँ पर जो पुलिस और पेरा मिलिटरी फोर्सेज हैं उनको सक्ती के साथ यू लगता है कि हिदायत की गई है कर जो मेजोरी कम्युनिटी मेथी कम्युनिटी है कि बीजेपी के वोटर्स है उनको ज्यादा सहूलत देनी है उनके पक्ष में आपने ज्यादा काम करना है और जो कूगी ट्राइब tres हैhen वो as usual इस पे सरापाई है तजाज जहें कुई सुन नहीं था अब وہاں पर आए दो कॉमबिंग उपरेशन्ज हो रहें हैं वहाँ पर जो कुकी ट्राइपस Bundes के एरी हैं महाँ पर कॉमबिंग आपरेशन्स हो रहे हैं पैरा मिलिटरी फॉर्सेज कर रहे हैं पुलिस पर तो ऊजिकिर उनको वैसे ही आप मेलेज वहां के वो कह रहे हैं कि ये जितना भी फसाद और ये सारा जो क्रियेट हुआ है ना ये जान बूच के किया गया है और एंबारेंसिंग इसके इसके जिम्हेवार हैं ये जरा सुनिए एक एकस नागा मेले हैं वहां के लोकल जो रिप्रेजेंटेटिव वजीर समझ ल करना तापर्टी इस मिलिटरिए इस्ट उन्मनिपर्री इस्ट आग जिमिलिटरियख कि आए मोले हैं एक कि छिरम वेरोल्डे इस घसे विर्टिर लिट प्रियंटेटिण बनेक्राट इस्टेटिव इस टीच जर इस्ट इस बंद्टार्ट्री वहां कि रुट्ट इस्ट इ has become wider and wider so for the last but not the least praise people kindly see that what I speak is not from the Maitai mouth it is not from the Kuki mouth it is from the Naga mouth I am a Naga, I am the Lord Naga in the delegates you may not be afraid to hear from Naga of course you may be afraid to hear from Maitais and sometimes you may be afraid of these things or cookies but Samuel Jandai is a neutral force what I speak through this media is the correct thing therefore kindly inform Indian citizen what is happening around in a tiny state of Manipur thank you yes yes we have a story I have a story and I have a story there is a story I have a story but they have a story but they have a story interesting ट्राइब के जो लोग हैं वो इस पे इतजाज कर रहे हैं प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि ये जो कॉमिंग ऑपरेशन सो कोल्ड हो रहे हैं हमारी सेक्यूरिटी के लिए ये ऐसे ही दिखावा है और असल में यहां पर अमन लाने के लिए कोई खास एकदामाद किये नहीं जा रहे जब से ये वाक्या हुआ है ना 40-50 दिन हो गए हैं इंट्रेस्टिंग बात ये है कि इतना बड़ा वाक्या हुआ है और इंडिया का जो प्रधान मंतरी है प्राइम मिनिस्टर इस बंदे के मूँ से मनीपूर का लबज नहीं निकला हाला कि यही बंदा इलेक्शन से पहले ह बड़े भाशन दे कर गया था कि मनीपूर जो है उसको एग्नोर किया गया दिली वाले दिली में बैठे रहते थे मनीपूर को वो देखते ही नहीं थे अपनों को छोड़ा हुआ था अब जब मनीपूर की हिस्ट्री के सबसे बड़े दंगे हुए हैं इतने बड़े पाथियों एक समय था जब मनीपूर को सरकारों ने अपने हाल पर छोड़ दिया था जो दिली में थे वो सोचते थे कि कौन इतनी तकलिफ उठाएं इतनी दूर जाएं जब अपनों से ऐसी बेरुखी रहेगी तो दूरिया बढ़ेगी और इसी हवाले से जब ये अभी हाल में अमेरिका गए थे हैं मूदी साब तो मनिपूर के जो कुकी ट्राइब्स के जो लोग वहां पर बहुत सारे रहते हैं उन्होंने प्रोटेस्ट भी किया था कई मकामात पे के मूदी ने वहां पर ये जो मार्क उटाई है और ये जो हिंदोत्वा की दर्शत गर्दों की आग लगाई हुई है इसको बुजाने के लिए मूदी ने कोई रोल प्ले ने किया इस पर प्रोटेस्ट वहां पर कुकी जो लगा हुआ है अकसर अलाकों में कर्फियू है इंटरनेट पूरे मनिपूर की बंद है और फलेग मार्च रात को जो फौज है वो कर रही है जी न्यूज ने खबर लगाई हुई है कि मनिपूर इन ग्रिप आफ सिविल वार और वो कहते हैं कि मनिपूर वायलंस दे सिचुएशन इस नाट रिटरनिंग तो नॉर्मल इन दी वायलंस एट स्टेट अफ मनिपूर नाट ओनली वायलंस और रायट्स आर हैपनिंग इन म अनिपूर बट सिविल वार इस गोईंग ओन तो पर एक वहाँ पर सिविल वार चल रही है और उससे ज्यादा बदकिसमती की बात यह है कि जिन फोर्सेज ने इनको रोकना है सिविल वार को वो साइड लेकर बेठी हुई है गालबन उनको उपर से आदेश आये हुए है कि जी मेर्थी कम्यूनिटी जो है उस पर आपने किसी किसम कोई हाथ नहीं डालना क्योंकि यह हिंदोत्वा सरकार के वोटर्स हैं बीजेपी को इनों नहीं ज्यादा तर वोट देकर और इलेक्शन में जितवाया हुआ है तो इस सुरत हाल में देखें वहाँ पर नॉर्मल सी रिटर्न होना दूर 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 तक पॉसिबल नहीं है यह आरेसेस और बीजेपी का तरीका है वारदात है गुजरात की अंदर भी नॉर्मल सी 24 गंटों अंदर रिटर्न हो सकती थी 2002 में लेकिन उस वक्त भी मूदी चुप था जैसे आज रोल प्लेई इसका नेचर में य गुजरात जल गया पूरा और पुलिस को आदेश था कि मेजोरिटी कम्यूनिटी को हाथ नहीं लगाना किसी ने कुछ भी नहीं करना यहां पर भी कुछ ऐसा ही हमें नदर आ रहा है लेकिन इसके चलते वहां नॉर्मल सी रिटर्न नहीं हो रही और अभी तक यह कहना कबल वक्त होगा कि मजीद कितने हफ़ते कितने दिन तक कर्फियू लगेगा और वहां पर और कितने महीनों में वहां चीजे नॉर्मल होगी इसके बारे में अभी तक कोई सर्टिन नहीं बता सकता